Single page website create कर कर कैसे अपने एफिलिएट प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना है, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट कर कर एफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए सबसे पहले आपको एक प्रोडक्ट को चूज़ करना एंड एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करने के लिए आप किसी भी एफिलिएट नेटवर्क का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप क्लिक बैंक हुआ, जेवीजू हुआ, वोरल प्लस हुआ, अमेजोन डॉट कॉम हुआ। तो आपको एक एफिलिएट नेटवर्क के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर एग्जांपल लेने वाले डिशो 24 का। तो हमने डिशो 24 के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है और इसके मार्केट प्लेस को ओपन कर लिया। जैसे आप यहाँ पर इसके मार्केट प्लेस को ओपन करते हैं तो आपके सामने बहुत सारे प्रोडक्ट्स आ जाते हैं। अब आपको यहाँ से एक प्रोडक्ट को चूज़ कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर इस प्रोडक्ट का एग्जाम्पल लेने वाले हैं। तो प्रोडक्ट का नाम क्या है? मीटोलिया, ब्रांड न्यू प्रोडक्ट है। बेसिकली डाइटरी सप्लीमेंट है जो वेट लॉस करने में हेल्प करती है। अगर हम इस प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं तो आपको यहाँ पर साफ मेंशन किया गया है कि आपको यहाँ पर पर सेल का 124 डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। मान लो हम यहाँ पर दिन की 10 सेल भी निकलवा लेते हैं तो इजीली आप यहाँ पर पर डे के 1240 डॉलर तक को अर्न कर सकते हैं। एंड दोस्तों, आप इस प्रोडक्ट की कार्ट कन्वर्जन को भी देख सकते हैं जो कि अराउंड 12% है। मीन्स बहुत ही कन्वर्टिंग प्रोडक्ट है। अगर आप इसको प्रमोट करेंगे तो आप यहाँ से सेल्स भी निकलवा सकते हैं। एंड दोस्तों, जैसे कि मैं आपको अपनी हर वीडियो के अंदर रिकमेंड करता हूँ, जब भी आप किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट करें तो प्रमोट करने से पहले आपको उस प्रोडक्ट के sales page and affiliate support page को जरूर चेक करना है, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि प्रोडक्ट किसके बारे में है और कैसे आपको उसको प्रमोट करना है। एंड सपोर्ट पेज के अंदर आपको मिल जाते हैं रिसोर्सेस, जिनका यूज़ कर कर आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं और इजीली आप यहाँ पर अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पर इस प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाले हैं। तो प्रमोट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, प्रमोट नाउ इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपके सामने आपका प्रोमो लिंक आ जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको अपने प्रोमो लिंक को नोटपैड के अंदर सेव करना है, जिसको बेसिकली हमें यहाँ पर प्रमोट करना है। अब मैं इस प्रोडक्ट के लिए एक सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने वाला हूँ। तो सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर वेबसाइट का लेआउट क्रिएट करना पड़ेगा। मीन्स आपको यहाँ पर वेबसाइट का नेम बनाना पड़ेगा, साथ में आपको यहाँ पर वेबसाइट के लिए कंटेंट भी डिज़ाइन करना पड़ेगा। मीन्स आपको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव भी क्रिएट करना पड़ेगा, जिसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं।
तो कंटेंट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले चैट जीपीटी का। तो सिंपली आपको जाना है चैट जीपीटी के ऊपर एंड यहाँ पर आपको कुछ स्टेप से प्रॉम्प्ट टाइप कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर टाइप किया है आई वॉन्ट टू प्रमोट और यहाँ पर मैंने अपने प्रोडक्ट का नेम लिख दिया है जो बेसिकली एक डाइटरी सप्लीमेंट है जो वेट लॉस करने में हेल्प करती है। तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, मैं इस प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता हूँ सिंगल पेज वेबसाइट का यूज़ करके, तो please suggest website name for it. तो इसने मुझे यहाँ पर बहुत सा नेम सजेस्ट कर दिए। तो मैंने यहाँ से इस नेम को चूज़ कर लिया है। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा और इसी को मैं अपनी वेबसाइट का नेम देने वाला हूँ। उसके बाद मुझे यहाँ पर अपनी वेबसाइट को एक टूल के माध्यम से क्रिएट करना है। तो मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया है कि सिंगल पेज वेबसाइट के लिए प्रॉम्प्ट लिख कर दो। तो मैंने अब लिखा है also write prompt for single page website. तो इसने मुझे यहाँ पर पूरी वेबसाइट का ऑब्जेक्टिव बना कर दे दिया है जिसको मैं एज ए प्रॉम्प्ट के तौर पर यूज़ करने वाला हूँ। अब मैं आपसे एक टूल शेयर करने वाला हूँ जिसके माध्यम से हम यहाँ पर 30 सेकेंड में अपनी वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं। तो इस टूल का नाम है site one two three dot com. Basically एक ए आई टूल बिल्डर है जिसके माध्यम से आप यहाँ पर कुछ ही क्लिक्स में अपनी प्रोफेशनल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं। तो इसी के माध्यम से हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, लॉगिन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको फेसबुक व गूगल के माध्यम से लॉगिन करने के लिए कहा जाएगा। अगर आपका फेसबुक और गूगल के ऊपर अकाउंट है तो आप यहाँ पर कुछ ही क्लिक्स में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। नहीं तो आपको यहाँ पर आना है, साइन अप इसके ऊपर क्लिक कर देना है, अपना नेम डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है, पासवर्ड क्रिएट करना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, क्रिएट माई अकाउंट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके पास एक ईमेल आएगा जहां पर आपको अकाउंट वेरीफाई करने के लिए कहा जाएगा। तो आपको वहां पर अपने अकाउंट को वेरीफाई करना है, वो site one two three dot com के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको अपने Telegram Channel पर प्रोवाइड कर दूंगा, तो मेक श्योर आप मेरे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लें। जैसे ही आप इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। एंड जितनी भी वेबसाइट्स आपने यहाँ पर इस वेबसाइट के माध्यम से क्रिएट की होंगी सारी वेबसाइट्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक वेबसाइट क्रिएट किया था जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब मुझे यहाँ पर इस प्रोडक्ट के लिए वेबसाइट क्रिएट करना है तो मैं अगेन इसके ऊपर जाऊँगा, क्रिएट न्यू वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, क्रिएट ए वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा।
जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। एंड दोस्तों इस टूल के माध्यम से आप यहाँ पर वेबसाइट, ऑनलाइन स्टोर, ब्लॉग व लैंडिंग पेजेस क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पर वेबसाइट क्रिएट करना है तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब आपको यहाँ पर वेबसाइट की कैटेगरी चूज़ करना है तो मैं यहाँ पर वेट लॉस इसको चूज़ कर लूँगा, क्योंकि बेसिकली हम यहाँ पर वेट लॉस के बारे में ही बताने वाले हैं, इस वेट लॉस के प्रोडक्ट को ही प्रमोट करने वाले हैं। यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का नेम डाल देना है, तो मैंने यहाँ से अपनी वेबसाइट का नेम कॉपी कर लिया था यहाँ से, एंड इसको मैंने यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दिया। अब आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन डाल देना है। तो यहाँ पर ऑलरेडी मैंने ऑब्जेक्टिव क्रिएट किया था जिसको मैं एज ए डिस्क्रिप्शन के तौर पे यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। देन ओपन ए वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अभी वेबसाइट यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगी, एआई टूल यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा, इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर गैदर करेगा और आपके सामने कुछ ही सेकंड्स में एक प्रोफेशनल वेबसाइट आ जाएगी जिसको आप प्रमोट कर सकते हैं और इसके ऊपर ट्रैफिक लाकर आप अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी एक प्रोफेशनल वेबसाइट क्रिएट हो चुकी है जो कि आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर एक प्रोफेशनल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर आपको इस वेबसाइट के अंदर किसी भी प्रकार के चेंजेस करना है, लाइक अगर आपको इसके बैकग्राउंड को चेंज करना है तो इस केस में आपको यहाँ पर आना है, एडिट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर इमेजेस के ऑप्शन दिखाई देंगे। अगर आपको यहाँ पर इसके बैकग्राउंड को चेंज करना है, जैसे कि मान लो मुझे इसको ऐड करना है तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा एंड इस प्रकार से मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगा। जैसे मान लो मैं इसको ऐड कर देता हूँ तो यहाँ पर क्या हो गया, बैकग्राउंड के अंदर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा इस तरीके से। ओके, मान लो अगर आपको इसके नेम को चेंज करना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, इसके अलावा मैं कुछ और भी ऐड कर देता हूँ, जिसमें इसके पीछे लिख देता हूँ वेट लॉस। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इसके नेम वगैरह में एडिटिंग कर सकते हैं इस तरीके से। ओके, अगर आपको यहाँ पर अपना डिस्क्रिप्शन चेंज करना है तो इसको भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर अपना कॉल टू एक्शन ऐड करना है तो उस केस में अगेन आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको कॉल टू एक्शन का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है, बटन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर अपने कॉल टू एक्शन को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लो अगर आपको यहाँ पर लिखना है आ, वेट ना स्टार्ट नाउ, मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ स्टार्ट नाउ. ओके, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा स्टार्ट नाउ. ओके, अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर मुझे अपना एफर्ट लिंक ऐड करना है, तो मैं सेटिंग्स इसके ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ से मैं चूज़ कर लूँगा रिडायरेक्ट यूआरएल, यानी यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अपना जो वेब्स जो मेरा प्रोडक्ट का लिंक है उसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर क्या कर दूंगा, कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा इस तरीके से। देन उसके बाद क्या हो जाएगा, मेरा एफर्ट लिंक यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर सकते हैं। ओके, उसके बाद आपको नीचे आना है। अगर आपको यहाँ पर इमेजेस वगैरह को चेंज करना है, जैसे कि मैं यहाँ पर अपने प्रोडक्ट की इमेज लगाना चाहता हूँ तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा।
ओके, एंड यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं इसके ऊपर जाऊँगा, इसके सपोर्ट पेज के ऊपर जाऊँगा, प्रोडक्ट की इमेज को डाउनलोड कर लूँगा। अगेन इसके ऊपर आएंगे, चूज इमेज इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अपलोड इमेज इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड जहाँ पर भी आपने अपनी इमेज को सेव कर रखा है उसको आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है और इस तरीके से बैकग्राउंड में प्रोडक्ट की इमेज आ जाएगी। अगर आप उसको अलग से चेंज करना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर इसके अबाउट को चेंज करना है तो उसको भी आप यहाँ पर एडिट कर कर चेंजेस कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर अगेन मिथोलाइन के लिए यहाँ पर अपने प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड करना है तो आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं एंड यहाँ से आप अपने प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर सकते हैं। तो मैं अगेन इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं अपने प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर दूंगा इस तरीके से। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने क्या किया है, अपने प्रोडक्ट की इमेज को ऐड कर दिया है। ओके, अगर आपको यहाँ पर सर्विसेज इसके अंदर कुछ भी चेंजेस करना है, लाइक जैसे कि मैं यहाँ पर इसमें चेंजेस करना चाहता हूँ, इसमें चेंजेस करना चाहता हूँ, इसमें चेंजेस करना चाहता हूँ, जो भी चेंजेस आपको यहाँ पर करने हैं उसको आप कर सकते हैं। ओनली आपको उसके ऊपर क्लिक करना है, एडिट इसके ऊपर क्लिक कर देना है और पूरे कंटेंट को आप यहाँ पर अपनी मर्जी के अनुसार चेंज कर सकते हैं। जो भी चेंजेस आपको यहाँ पर करने हैं आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपको टेस्टिमोनियल्स में चेंज करना है, जो भी चेंजेस मतलब जो भी मन में आपके आ रहा है वो सारे चेंजेस आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पर कॉन्टैक्ट पेज नहीं रखना है तो मैं यहाँ से इसको डिलीट कर दूंगा। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट पेजेस को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको रखना है तो आप इसको यहाँ पर रख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर इसमें चेंजेस करना है, होम, अबाउट, सर्विसेज, टेस्टिमोनियल किसी में भी चेंज करना है, सारे चेंजेस आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट क्रिएट कर लें, अब आपको अपनी वेबसाइट को पब्लिश करना है। तो पब्लिश करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, पब्लिश इसके ऊपर क्लिक करना है, यस इसके ऊपर क्लिक करना है, वेबसाइट आपके यहाँ पर पब्लिश हो जाएगी। अगर आपको यहाँ पर प्रोफेशनल डोमेन को ऐड करना है तो आप यहाँ पर जा सकते हैं, प्रोफेशनल डोमेन को यहाँ पर परचेज कर सकते हैं और इसके माध्यम से आपकी वेबसाइट के अंदर प्रोफेशनल डोमेन भी ऐड हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर प्रोफेशनल डोमेन्स को ऐड नहीं करना चाहते हैं तो उस केस में आप यहाँ पर इनके खुद के डोमेन्स को भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर अपनी वेबसाइट क्रिएट कर ली है जो कि कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर अपनी वेबसाइट क्रिएट कर ली है और वेबसाइट का डोमेन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा जिसको आपको बेसिकली प्रमोट करना है। तो यहाँ से आपको उसको कॉपी कर लेना है और इसको आपको प्रमोट करना स्टार्ट कर देना है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आप किस तरीके से अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर सकते हैं। तो प्रमोट करने के लिए आपको यहाँ पर थोड़ी स्ट्रैटेजीज बनाना पड़ेगा जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी चैनल के अंदर बता रखा है। सिंपली आपको हमारे चैनल के ऊपर जाना है, प्लेलिस्ट को चेकआउट करना है, बहुत से स्ट्रेटजीज की प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी, उनको आपको फॉलो करना है और इसके माध्यम से आप यहाँ पर अपनी सिंगल पेज वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हैं।
अगर आप अपनी वेबसाइट के ऊपर इंस्टेंट ट्रैफिक चाहते हैं तो उस केस में भी आपको यहाँ पर हमारी free traffic for affiliate marketing की प्लेलिस्ट को देख लेना है। उसके अंदर आपको बहुत सारे फ्री ट्रैफिक सोर्स की जानकारी मिल जाएगी, जिसके ऊपर आप अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर सकते हैं, वेबसाइट के ऊपर इंस्टेंट ट्रैफिक ला सकते हैं और इसके माध्यम से आप यहाँ पर सेल्स भी निकलवा सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कैसे आपको सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करना है और कैसे उसको प्रमोट करना है और कैसे आपको अपनी सेल्स निकलवा लेना है। अगर आपको आज का मेथड समझ आया तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ऑसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।